हेलो एवरीवन, बायोलॉजी के क्वेश्चंस हम देख रहे थे और बीच में अब हमने क्या शुरू किया है, अब हमने स्टार्ट किया है Physics के क्वेश्चन कि भाई ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर Physics में कितने क्वेश्चन आ चुके थे, Physics के कितने क्वेश्चंस थे जो ट्वेंटी ट्वेंटी में आ चुके हैं और वो जो कि हमारे टर्म टू में आने वाले हैं। सो, आज हम इसको आगे बढ़ाते हैं और सेट टू के क्वेश्चंस को देखते हैं। So I Lavina Kumawat welcoming you all at ScoreShala. चलिए देखते हैं कि सेट टू के अंदर कितने क्वेश्चन ऐसे हैं और कौन कौन से क्वेश्चन हैं जो हमारे आगे एग्जाम में आने के चांसेस हो सकते हैं। भाई अगर वो नहीं आएगा तो क्या हो गया, टॉपिक तो सिमिलर होगा और इसको अगर देख लोगे तो टॉपिक आपको पूरा का पूरा रिवाइज हो ही जाएगा और साथ ही साथ एक आइडिया हो जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में फॉर्म किए जाते हैं। So the first question is, देखो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, पूरी की पूरी एक थ्योरी है, मतलब पूरा का पूरा एक पैसेज गिवन है और ये पैसेज यहाँ खत्म नहीं हो रहा है। I think ये लास्ट है, देखो यहाँ तक भी पैसेज है। अब जब ये इतना लंबा चौड़ा अगर पैसेज चल रहा है तो हमें क्या करना है, क्या हमें पूरा पैसेज पढ़ के अच्छे से उसका मीनिंग समझना है? बिल्कुल भी नहीं। अगर इतना टाइम इसको दे देंगे तो फिर हम आगे क्वेश्चन सॉल्व कैसे करेंगे? सो, देखो हम इसके क्वेश्चन एक बार पढ़ते हैं इसके कि क्वेश्चंस क्या पूछा है। What are geothermal energy hotspots, do you know कि जियोथर्मल एनर्जी हॉटस्पॉट्स क्या होते हैं? तो भाई हॉटस्पॉट्स का मतलब क्या होता है, एक ऐसे स्पॉट जहां पर हमें कोई चीज मिलने वाली है। तो जब हम बात कर रहे हैं जियोथर्मल एनर्जी की, तो ऐसा हॉटस्पॉट, ऐसा कोई प्लेस जहां पर हमें जियोथर्मल थर्मल एनर्जी जो है वो मिलने वाली है, उसको हम क्या कहेंगे, जियोथर्मल एनर्जी हॉटस्पॉट कहेंगे। तो क्या हमें इसके लिए पैसेज को पढ़ने की रिक्वायरमेंट है? बिल्कुल नहीं है। फिर भी हम पैसेज को एक बार देखेंगे जरूर। देखो next question is name two countries other than India where power plant based on geothermal energy are operational. ऐसी दो कंट्रीज के बारे में बताना है इंडिया के अलावा, इंडिया का तो आपको पता ही होगा, इंडिया के अलावा दो ऐसी कंट्रीज के नाम बताने हैं जहां पर पावर प्लांट लगे हैं जो कि geothermal energy based power plant है। ठीक है, अब इसके लिए हम क्वेश्चन को देख सकते हैं, क्या पता हमें वो दो कंट्रीज के नाम मिल जाए। और अगर आपको कंट्रीज के नाम याद है तो फिर डायरेक्ट लिख दीजिए भाई सबसे ज्यादा डेवलप्ड कंट्रीज कौन सी है, चाइना एंड जापान। हो गया आंसर, मिल गया आपको आंसर कि जियोथर्मल एनर्जी का एनर्जी बेस्ड जो पावर प्लांट्स है वो कहाँ पर है, जापान और चाइना के अंदर है। Next question is name the phenomenon that explains the working of an electrical electric generator. एक इलेक्ट्रिक जनरेटर की वर्किंग को बताने वाला फिनोमिनन कौन सा है? तो भाई इलेक्ट्रिक जनरेटर जो होता है कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है, याद करो अभी हमने कुछ टाइम पहले चैप्टर कंप्लीट किया है। सो, कहाँ किस पे काम करता है ये ये ई एम आई पे काम करता है कि बैंक की ई एम आई पे? बिल्कुल नहीं। इलेक्ट्रिक जनरेटर जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करता है। In the short form it is E M I. तो भाई ई एम आई से याद कर लो, जैसे ही जनरेटर का नाम आएगा वैसे ही ई एम आई आ जाएगी। तो जनरेटर ई एम आई, तो जनरेटर का नाम आया मतलब कौन सा प्रिंसिपल है, ई एम आई है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है। Next question is state an important advantage of using A C over D C. A C के एडवांटेजेस बताने हैं, अगर आप डी सी की जगह ए सी को यूज कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो, अगर हमारे घर में ए सी आ रही है तो क्यों आ रही है, तो वो तो आपको पता होना चाहिए। वो इतनी गर्मी है, एसी तो लाएंगे ही ना, बट हम उस एसी की बात नहीं कर रहे, हम तो किसी और एसी की बात कर रहे हैं, हम करंट की बात कर रहे हैं। सो, एक बार हम इस पैसेज को देखते हैं, क्या पैसेज से कुछ रिलेटेड आ रहा है, कुछ आंसर मिल रहा है क्या हमें? अगर हमें याद है वेल एंड गुड, नहीं याद है तो हमें पढ़ना तो पड़ेगा ही ना, तो पढ़ के देख लो। अगर इसमें से आंसर मिलता है तो वेल एंड गुड, और अगर नहीं मिलता है इसका मतलब याद करके जाना एग्जाम में, बस। चलो, Geothermal energy is the energy produced by the heat of molten rocks formed in the deeper hot region of the earth's crust. ये कहाँ बनाई जाती है जियोथर्मल एनर्जी? तो अर्थ के अंदर बनाई जाती है, जहाँ मोल्टन रॉक्स होती है बहुत डीप के अंदर, वहां बनाई जाती है। क्या किसी क्वेश्चन का आंसर है क्या? नहीं है। चलो, this energy is harnessed to uh, generate electricity. When water is made to flow deep underground in the rocks, it returns as steam or hot water, which is later converted to steam to drive a turbine on an electric power generator. देखो क्या बोल रहा है, the energy is harnessed to generate electricity. इस एनर्जी का यूज किसके लिए किया जाता है? इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए किया जाता है। और हमें पता है जहां हम बात करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करना है, मतलब कि क्या होगा, जनरेटर का यूज करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है मतलब जनरेटर है, मोटर नहीं हो सकती। When water is made to flow deep underground, जैसे ही वाटर को हम डीप अंडरग्राउंड में फ्लो करवाते हैं तो वहां पर इतनी गर्मी है कि पानी जो है वो किस फॉर्म में आता है, स्टीम की फॉर्म में आता है। और जब वो स्टीम की फॉर्म में आएगा तो टरबाइन जो है वो घूमेगा, और टरबाइन घूमेगा तो हमारी जनरेटर को वो क्या देगा, मैकेनिकल एनर्जी देगा, और उससे क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी बन जाएगी। क्या इसके अंदर कोई आंसर मिला? नहीं मिला, बैड लक। चलो नेक्स्ट देखते हैं। In India exploration and study of geothermal field started in nineteen seventy. भाई इसमें भी हमें तो आंसर नहीं मिला। अब आगे पढ़ना है, पढ़ना तो है ही, कहाँ जाएंगे बिना पढ़े तो हम आंसर नहीं दे सकते। चलो, the geological survey in India has identified three fifty geothermal energy locations in the country. अभी भी हमें आंसर नहीं मिला। The most promising of these in is in Puga valley of Ladakh. The estimated potential for geothermal energy in India is about ten thousand M W, मतलब मेगावाट है, ठीक है, एम डब्ल्यू नहीं मेगावाट है। अभी भी हमें आंसर कुछ नहीं मिला, मेगावाट जैसा आंसर तो हमें पूछा ही नहीं गया था क्वेश्चन के अंदर। चलो, there are seven geothermal provinces in India, namely the Himalayas, Sohna, West Coast, Cambay, Sun, Narmada, Tapi, Go, Godavari and Mahanadi. Most power stations in India produce alternating current. बहुत सारे पावर स्टेशन है जो क्या बनाते हैं, अल्टरनेटिंग करंट्स बनाते हैं। क्या किसी क्वेश्चन का आंसर मिला है? नहीं मिला है, बिल्कुल नहीं मिला है। इसका मतलब पैसेज को एक बार रीड जरूर करना है, थरर उसको एक बार ऊपर से देखना जरूर है, लेकिन आंसर आपको याद करके जाना है, चैप्टर पूरा पढ़ के जाना है, चैप्टर के अंदर कहीं भी कुछ जो है स्किप नहीं करना है। चलो अब आ जाओ क्वेश्चंस पे, फिर से हम इसको अच्छे से एक बार देख लेते हैं।
What are geologic geothermal energy hotspots? तो बताया था अभी, जहां पे जियोथर्मल एनर्जी प्रोड्यूस होगी या बनेगी उसको हम क्या कहेंगे, जियोथर्मल एनर्जी हॉटस्पॉट्स। देखो, the spots from where geothermal energy can be extracted is called geothermal hotspot. ऐसे प्लेसेस जहां से जियोथर्मल एनर्जी को एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है उनको हम क्या कहते हैं, जियोथर्मल हॉटस्पॉट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था कि इंडिया के अलावा ऐसी कौन सी दो कंट्रीज है जिन्होंने geothermal energy based power plant लगा रखे हैं। तो देखो क्वेश्चन भी याद हो गया मुझे तो, तो आपको आंसर तो याद हो ही जाना चाहिए था। चलो इसका आंसर क्या है, China and Japan, most developed country है, इसी से याद कर लो भाई, जितनी डेवलप्ड कंट्री है इंडिया के अंदर अगर कोई चीज आ गई है तो जापान और चाइना में तो आई गई होगी, वहीं से हम लोग भी लेके आए हैं या हम हमारे पास है, लेकिन उससे पहले इंट्रोड्यूस कौन करेगा, हमेशा चाइना जापान सबसे आगे रहता है इस चीज में कि हम पहले हैं, हमने दी है हर चीज, भले ही वो दे ना दे लेकिन हमने दी है वो चीज, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था हमारा, तो भाई इलेक्ट्रिक जनरेटर जो है वो कौन से प्रिंसिपल पे वर्क करता है, उस फिनोमिनन का नाम बताना है जिसके ऊपर इलेक्ट्रिक जनरेटर जो है काम कर रहा है। क्यों आया ये क्वेश्चन, तो हमने क्या किया था अभी पैसेज के अंदर, जो स्टीम आ रही थी, पानी को जब अंडरग्राउंड में डाला तो जो स्टीम आई उससे क्या घूमा, टरबाइन घूमा, और टरबाइन के घूमने से क्या बना, इलेक्ट्रिसिटी बनी। किसने बनाई, जनरेटर ने बनाई। कैसे बना दी भाई, इलेक्ट्रिसिटी जो है उससे कुछ और बने वो समझ में आता है, पर ऐसी कौन सी एनर्जी थी जिसकी वजह से पूरी इलेक्ट्रिसिटी बना दी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी बना दी, तो मैकेनिकल एनर्जी थी। टरबाइन जब घूमा था, रोटेट कर रहा था, तो क्या हुआ, मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस हुई, उस मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट किया जनरेटर ने, किसमें कन्वर्ट कर दिया, उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया। This is the process of electromagnetic induction. तो ये किस पे काम करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे, मतलब ई एम आई पे काम करता है। जनरेटर हमेशा किस पे काम करेगा, ई एम आई पे काम करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करेगा, ठीक है। The next question है इसके, अभी हमने बोला ए सी जो है वो बहुत ज्यादा हमारे यहाँ पे प्रोड्यूस होती है, तो ए सी ही क्यों बनाते हैं हम, हमारे घरों में भी आती है तो ए सी ही आती है, डी सी क्यों नहीं आती? तो डी सी के बहुत सारे जो है वो डिसएडवांटेजेस भी है, बट ए सी जो है वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं पड़ती, थोड़ा सा कम एक्सपेंसिव होती है, लॉन्ग डिस्टेंस इजीली ट्रेवल कर लेती है विदाउट एनी लॉस, या विद या फिर विद नेग्लिजिबल लॉस, बहुत नेग्लिजिबल लॉस होता है या लॉस होता ही नहीं है। और जो ए सी है वो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है तो उसकी कॉस्टिंग भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और जब कॉस्टिंग कम हो रही है तो क्यों ना यूज करें हम ए सी का। And the main thing, two hundred twenty volt पे सारे अप्लायंसेस काम नहीं कर सकते, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा उसको। तो वो एडजस्ट किसकी वजह से होगा, ए सी की वजह से हो जाएगा, डायरेक्ट करंट में नहीं होने वाला है। चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। The maximum resistance which can be made using four resistors each of two ohm is. Resistance पता है हमें, ठीक है। अगर हमारे पास में टू ओम के रेजिस्टर्स है फोर रेजिस्टर्स है, टू टू ओम के रेजिस्टर्स है। अगर फोर रेजिस्टर्स है हमारे पास में, ये फर्स्ट रेजिस्टर हो गया, ये हमारा हो गया सेकेंड रेजिस्टर्स, ये थर्ड रेजिस्टर हो गया और ये लास्ट हमारा फोर्थ रेजिस्टर है। ये भी टू ओम का है, ये भी टू ओम का है और ये भी टू का है और ये वाला भी टू का है। अब आपको क्या करना है कि आपको चाहिए मैक्सिमम रेजिस्टेंस, इन सबको मिला के आपको चाहिए मैक्सिमम रेजिस्टेंस। तो हमें पता है कि जब हम सीरीज की बात करते हैं तो सीरीज के अंदर जो आर होता है वो क्या होता है, R one plus R two plus R three and so on. लेकिन जैसे ही हम पैरेलल uh, की बात करेंगे तो ये तो हो गया are of S. अगर हम पैरेलल की बात करेंगे तो रेजिस्टेंस क्या होता है, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो इसके अंदर देखो रेजिस्टेंस क्या हो जाता है, कम हो जाता है थोड़ा सा। लेकिन अगर हमें मैक्सिमम रेजिस्टेंस चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, सीरीज में ऐड करना पड़ेगा। और अगर मैं सारे रेजिस्टर्स रेजिस्टर्स को सीरीज में ऐड कर देती हूँ तो इस जो मैक्सिमम रेजिस्टेंस होगा वो कितना हो जाएगा भाई, अगर सारा ही सीरीज के अंदर है तो वन हुआ, नेक्स्ट हो गया, फिर नेक्स्ट हो गया और फिर अगेन नेक्स्ट हो गया। और इसका आंसर क्या कैसे मिलेगा मुझे, R one plus R two plus R three plus R four. जब सारे को ऐड करोगे तो कर लो two plus two plus two plus two या टू मल्टीप्लाई फोर कर ले, अरे इजी है ना, टू मल्टीप्लाई फोर कर लो, that will be eight ohm. मतलब आंसर क्या हो जाएगा मेरा, eight ohm will be your answer, eight ohm will be your answer. ठीक है, I hope कि ये चीज सबको क्लियर हो गई होगी। देखो इसका एक्सप्लेनेशन भी गिवन है, एट ओम है ये, ये ओम है, ये एटी एटी एच एम नहीं है, ये एट ओम है, एट ओम। चलो, the maximum resistance of a set of resistors can be obtained by connecting them in series, not parallel. हमारे घर के अंदर जितने भी अप्लायंसेस होते हैं वो पैरेलल में ऐड होते हैं। पूछो क्यों होते हैं? तो वो इसलिए होते हैं कि एक अप्लायंसेस अगर खराब हो गया बाई चांस और वहां आपने स्विच ऑन किया वो नहीं चल रहा है, पीछे के जितने भी अप्लायंसेस होंगे वो सारे के सारे नहीं चलेंगे। अब पता कैसे चलेगा पहला वाला खराब हुआ है कि ला, लास्ट वाला खराब हुआ है या मिड में ही कहीं खराब हो गया। इसलिए सारे जो अप्लायंसेस होते हैं वो पैरेलल में ऐड होता है कि अगर एक खराब हो गया ना तो वो एक ही बंद होगा, बाकी सारे चलते रहेंगे हमारे, तो हमें पता रहेगा अच्छा ये खराब हो गया है। ठीक है, बट जब हमें मैक्सिमम रेजिस्टेंस की रिक्वायरमेंट होती है तो हम क्या करते हैं, सारे रेजिस्टर्स को सीरीज में ऐड करते हैं। ठीक है, चलिए next question is a student plots V I graphs for three samples of nichrome wires with, uh, with resistances R one, R two and R three. Students ने क्या किया, एक V I graph बनाया, V I मतलब वोल्ट एंड एम्पियर का ग्राफ बनाया, वोल्टेज और करंट का ग्राफ बनाया उन्होंने थ्री सैंपल्स के साथ में, जिसके अंदर उनके पास क्या था, निक्रोम वायर था और रेजिस्टर्स क्या, रेजिस्टेंसेस क्या थे उनके, R one, R two and R three resistances थे। ठीक है, choose from the following statement that holds true for this graph. अब इसमें से आपको ये बताना है क्या ये तीनों रेजिस्टेंस इक्वल है।
या R one is greater than R two is greater than R three है, या फिर R three is greater than R two is greater than R one है, या फिर R two is greater than R one is greater than R three। मतलब कुल मिला के हमें ये पता करना है कि तीनों या तो इक्वल हो जाएंगे या तीनों में से बड़ा कौन है छोटा कौन है, मतलब तीनों को क्या करना है, कंपेयर करना है। और कंपेयर करना है तो हमको क्या समझ में आ रहा है इसमें से, देखो क्या समझ आ रहा है। अगर करंट ज्यादा है, अगर करंट ज्यादा है मतलब क्या रेजिस्टेंस ज्यादा होगा या कम होगा, तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, सोचो सोचो, करंट अगर ज्यादा है तो रेजिस्टेंस कम होगा। देखो एक ओम ओम्स लॉ था, V is equals to I R, V is equals to I R। तो R और I के अंदर देख लो एक बार रिलेशन कैसे बन रहा है, तो V upon I is equals to क्या बन जाएगा, R बन जाएगा। V और I में अगर देखोगे तो I को अगर मैं इंक्रीज कर दूं तो R क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। यहाँ देखो R बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू थ्री, तीनों के अगर कंपैरिजन करो वायर्स का तो इसका देखो I बहुत ज्यादा है, इसका I अगर ज्यादा है तो R क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसमें देखो I एकदम से कम है, I देखो बिल्कुल कम है, I हमारा जो करंट है वो बिल्कुल कम है, करंट कम है इसका मतलब क्या होगा, रेजिस्टेंस ज्यादा है। अगर रेजिस्टेंस ज्यादा है तो क्या होना चाहिए हमारे पास आंसर, देखो आंसर कौन सा होगा, तो आंसर देखो क्या होगा, R three is greater than R two is greater than R one. R three जो है वो बड़ा हो जाएगा किससे, are to से, और are to से कौन बड़ा हो जाएगा, आर वन बड़ा हो जाएगा। देखो फिर से एक बार देख लो, इससे समझ में आ रहा होगा I think कि अगर हमारा ओम्स लॉ बोलता है V is equals to I R, तो भाई I और R क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल में आ गए। जब ये इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल में आ गए तो जैसे ही हम करंट को इंक्रीज करेंगे that means हमारा रेजिस्टेंस क्या है, कम है, और करंट अगर डिक्रीज होगी मतलब रेजिस्टेंस ज्यादा है। यहाँ देखो करंट जो है वो डिक्रीज है, यहाँ देखो करंट जो है एज कंपेयर टू करंट जो है वो as compare to other wires इसका करंट जो है वो कम है, that means कि इसका जो रेजिस्टेंस होगा वो हाईएस्ट होगा। तो R three is greater than, इसके बाद कौन आएगा, are to आ जाएगा, तो ये are to का हो गया। इसके बाद कौन आएगा, आर वन आ जाएगा। तो आर वन का रेजिस्टेंस जो है वो सबसे ज्यादा कम है, इसीलिए उसकी जो करंट है वो ज्यादा है। चलिए देखो, comparing the slopes of the three samples, तीनों के क्या करना है, स्लोप्स को कंपेयर करना है, जो हमने अभी किया था स्लोप्स को compare. The slope for R one is the maximum and slope for R three is the minimum. अब स्लोप जो है वो आर वन का बड़ा था, तो ऑब्वियसली बड़ा था। देखो आर वन का देखो स्लोप कितना बड़ा है और आर थ्री का देखो कितना छोटा है, तो स्लोप जो है वो आर वन का बड़ा था, are to का उससे बाद था, और आर थ्री का तो बिल्कुल ही छोटा था। लेकिन जैसे ही हम रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब रिवर्स हो गया तो रिवर्स होते देखो आंसर क्या आ गया हमारा, R three is greater than R two is greater than R one. Next question is, two coils of insulated copper wire are wounded wound over a non conducting cylinder as shown. Coil one has uh, coil one has comparative large number of turns. State the observations when.
आपको क्या बताना है, तो भाई ये देखो कॉइल वन और कॉइल टू बता रखी है आपको। एक सिलेंडर है जिसके ऊपर ये कॉइल्स बनी है, ये नॉन कंडक्टिंग सिलेंडर है। अब यहाँ कॉइल वन हो गई, यहाँ हो गई कॉइल टू। अगर हम दोनों को ध्यान से देखें तो हमें पता है नंबर ऑफ टर्न्स किसके अंदर ज्यादा है, कॉइल वन के अंदर ज्यादा है। नंबर ऑफ टर्न्स अगर कॉइल वन में ज्यादा है तो आपको इसके ऑब्जर्वेशंस बताना है। ऑब्जर्वेशंस कब बताना है, तो भाई ऑब्जर्वेशंस देखो, फर्स्ट क्या है, जब की जो है वो क्लोज होगी, जब की क्लोज होगी, की अगर बंद होगी तो फिर क्या होगा, और अगर मैंने की को ओपन कर दिया तो क्या होगा, और उसका आंसर और बताना है। देखो कॉइल के अंदर देखो क्या समझ में आ रहा है, हमने ये चीज कहीं देखी है, कहाँ देखी है ये चीज, सोचो सोचो। एक वीडियो देखा था जिसके अंदर था वेज टू इंड्यूस करंट। जो फैराडे का लॉ था, उस फैराडे के लॉ के अंदर हम किस किस तरह से करंट को इंड्यूस कर सकते हैं, उसके अंदर एक वे हमारे पास ये भी था कि अगर हम इस सर्किट को क्लोज कर देते हैं तो क्या होगा, इसके अंदर करंट फ्लो होगी। करंट फ्लो होते ही ये जो सोलेनॉइड है, सोलेनॉइड क्या करेगा, एक इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह काम करेगा, और इस इलेक्ट्रोमैग्नेट के अंदर जैसे जैसे चेंज हो रहा है वैसे वैसे यहाँ पर क्या होगा, करंट इंड्यूस हो जाएगी, और जो ये गैल्वेनोमीटर है ये डिफ्लेक्ट करने लगेगा। अगर यहाँ करंट इंड्यूस होगी तो गैल्वेनोमीटर क्या करेगा, डिफ्लेक्ट करने लग जाएगा। जैसे ही मैं इसकी की को ऐसा हटा, की को बंद करके यहाँ पर क्या कर दूं, इसको सर्किट को क्लोज कर देती हूँ, और अगर सर्किट को ओपन कर देती हूँ तो जैसे ही ये सर्किट ओपन हो जाएगा, सर्किट के ओपन होते ही क्या हुआ, मैंने स्विच को ऑफ कर दिया, सर्किट ओपन हो गया। सर्किट के ओपन होते ही क्या हुआ, करंट जो है जो चल रही थी इसके अंदर वो धीरे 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 एकदम कम हो गई। जैसे ही वो कम हुई, थोड़ा सा मैग्नेटिक फील्ड जो है चेंज हुआ, फिर से चेंज हुआ तो क्या होगा, डिफ्लेक्शन इस बार नेगेटिव डायरेक्शन में होगा, because magnetic field पहले ज्यादा था, धीरे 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 कम हो रहा है तो डिफ्लेक्शन जो होगा वो नेगेटिव की तरफ होगा। लेकिन जैसे ही यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट पूरी की पूरी जीरो पे आ जाएगी, जीरो एम्पियर हो जाएगी, तो यहाँ पर भी गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, कौन सा है ये, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है ये। चलिए, सो, अगर आपकी की क्लोज है तो आपका आंसर में क्या लिखना है, देखो when की के की is close, जैसे की को आप क्लोज करोगे तो galvanometer needle shows deflection for a very short time. जैसे ही आपने की को क्या किया, क्लोज कर दिया, की को अगर क्लोज किया है मतलब देखो सर्किट क्या हो गया, की को क्लोज करते ही देखो क्या हो गया, सर्किट हमारा क्लोज हो चुका है। जैसे ही की को क्लोज किया सर्किट क्लोज हो गया, सर्किट के क्लोज होते ही क्या हुआ, यहाँ पर बनी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इलेक्ट्रोमैग्नेट बनी, और उस इलेक्ट्रोमैग्नेट के अंदर क्या हुआ, मैग्नेटिक फील्ड का थोड़ा सा चेंज हुआ, उसकी वजह से कॉइल टू के अंदर भी क्या हो जाएगा, जो ये आपका सर्किट टू है उसके अंदर क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक करंट जो है वो इंड्यूस हो जाएगा। सो, इसका एक्सप्लेनेशन देखो क्या है, when key is closed magnetic field lines around coil two increase momentarily, ये मोमेंटरीली इंक्रीज होगा। This cause an induced current to flow through it and therefore deflection occurs in one direction. इसकी वजह से क्या हो जाएगा, वन डायरेक्शन में जो करंट है वो इंड्यूस हो जाएगी। ठीक है, चलिए, सो, The next thing is, next thing क्या थी, जब की जो है वो ओपन हो जाए, अगर की ओपन हो गई है, की ओपन होते ही क्या हो जाएगा, सर्किट भी क्या हो गया, ओपन हो गया। सर्किट ओपन होते ही क्या होगा, गैल्वेनोमीटर में थोड़ा सा डिफ्लेक्शन तो रहेगा, लेकिन जैसे ही करंट जो है उसमें जीरो हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड भी क्या हो गया, जीरो। मैग्नेटिक फील्ड जब कॉइल वन में जीरो हो जाएगा तो कॉइल टू के अंदर क्या होगा, गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन भी हो जाएगा जीरो, because वहां भी जो इंड्यूस्ड करंट थी वो खत्म हो जाएगी। चलो, when key is opened, the galvanometer needle again shows deflection for a very short time but in a opposite direction. इस बार डिफ्लेक्शन होगा लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में होगा, उसी डायरेक्शन में कभी भी नहीं होने वाला है। When key is open, जैसे ही की को ओपन करोगे, magnetic field lines around coil two decreases, जैसे ही magnetic field lines coil two के अराउंड में क्या हो जाएगा, डिक्रीज होने लग जाएगी, और जैसे जैसे डिक्रीज होगी, this causes an induced current to flow in opposite direction, therefore deflection occurs in opposite direction. Induced current जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगी, जैसे ही अपोजिट डायरेक्शन में होगी, भाई मैग्नेटिक फील्ड के अंदर चेंज होगा तो डायरेक्शन चेंज होती रहेगी, जैसे ही डायरेक्शन चेंज होगी गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन की डायरेक्शन भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। लेकिन जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड जो है वो पहले एकदम ज्यादा था, धीरे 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 कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, तो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। जैसे ही जीरो पे आ जाएगा गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन भी जीरो पर आ जाएगा। ठीक है, I hope कि इतनी बात आपको क्लियर है। चलिए, the next question is find the ratio of resistances of two copper rods X and Y of length thirty centimeter and ten centimeter respectively and having radii uh, radii two centimeter and one centimeter respectively. Copper rods है जिसकी लेंथ आपको गिवन है और रेडी भी गिवन है, लेंथ गिवन है, रेडी गिवन है। देखो कॉपर रॉड की लेंथ कितनी है, तो X वाला जो कॉपर रॉड है, जो ये X वाला जो कॉपर रॉड है, और एक है हमारे पास कॉपर की रॉड जिसको कि नाम दिया गया है Y। X की रॉड की लेंथ कितनी है, थर्टी सेंटीमीटर है, और Y की लेंथ कितनी है, टेन सेंटीमीटर है। नाउ इन दोनों की जो रेडी है वो कितनी है, टू सेंटीमीटर और वन सेंटीमीटर। इसकी जो रेडियस होगी वो टू सेंटीमीटर होगी, इसकी जो रेडियस होगी वो कितनी हो जाएगी, वन सेंटीमीटर हो जाएगी। नाउ अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, रेशियो ऑफ रेजिस्टेंसेस, दोनों का रेशियो फाइंड आउट करना है। तो कैसे करोगे आप रेशियो फाइंड आउट, तो हमारे पास रेशियो रेजिस्टेंस के लिए एक फॉर्मूला होता है। तो formula of resistance is, resistance का फॉर्मूला क्या होता है, rho L upon A. A is the area, A is the area, L is the length. Length हमें गिवन है, क्या हमें एरिया गिवन है? डेफिनेटली रेडी गिवन है तो एरिया भी हम फाइंड आउट कर ही लेंगे। And rho is the, what is rho? Rho is the resistivity. ये क्या होता है, एक कांस्टेंट होता है, रेजिस्टेंस का एक कांस्टेंट होता है, that is rho. चलो हमें क्या फाइंड आउट करना है, रेजिस्टेंसेस का रेशियो। तो उसके लिए पहले क्या फाइंड आउट करना करना पड़ेगा, रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना पड़ेगा। किसका? तो हम पहले फाइंड आउट करेंगे एक्स वाली रॉड का, दूसरी बार हम फाइंड आउट करेंगे कॉपर रॉड जिसका नाम है वाई, और उसके बाद दोनों का क्या फाइंड आउट कर लेंगे, रेशियो फाइंड आउट कर लेंगे। सो, देखो फर्स्ट क्या फाइंड आउट करेंगे, are of x.
resistance of X वाली X rod, and the formula will be rho L X upon A X. देखो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, are of x हुआ है तो रो रो तो चेंज हो नहीं सकता, रो is the constant, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। So L of X upon A of X. तो जो एक्स वाली रॉड थी उसकी लेंथ कितनी थी, देखो उस एक्स वाली रॉड की लेंथ कितनी थी, it was thirty centimetre and देखो इसकी रेडियस क्या थी, टू सेंटीमीटर थी। सो, एक्स वाली रॉड में देखो हमने लेंथ कितनी लिख दी, थर्टी सेंटीमीटर अपॉन एरिया क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. देखो इसको थोड़ा सा इग्नोर करें, ये जो आपका एरिया गिवन है इसको हम कैसे लिखेंगे, इसकी जगह आप लिखेंगे r is equals to r of x is equals to rho, r of x is equals to rho. अब हमें क्या लिखना है, length, length is thirty upon length is thirty upon area क्या होगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। So pi r means two, देखो रेडी क्या दे रखा है, टू, टू मल्टीप्लाई बाय, ठीक है। अब हमें क्या देखना है, r of y, r of y क्या होगा, तो are of Y क्या होगा, देखो आपको इसको नहीं देखना है, ठीक है, इसको नहीं देखना है, इसको भी नहीं देखना है। Are of Y क्या होगा, तो are of Y हो जाएगा rho L of y length of y. तो लेंथ ऑफ वाई कितना था, वाई वाले की लेंथ कितनी थी, ये तो है हमारा एक्स वाला, ये हमारा वाई वाला, वाई की लेंथ कितनी थी टेन सेंटीमीटर थी और रेडी कितनी थी वन सेंटीमीटर। तो वाई की लेंथ कितनी हो जाएगी, देखो टेन अपॉन एरिया क्या होगा पाई आर स्क्वायर. तो एरिया में देखो क्या हो गया, pi multiply r means one multiply again one, r square है मतलब one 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 multiply by one हो गया, ठीक है। चलो ये चीज तो आपको क्लियर हो गई होगी। अब हमें फाइंड आउट क्या करना था, the ratio, दोनों का रेशियो फाइंड आउट करना था। तो जब भी हमें रेशियो या कुछ और फाइंड आउट करना होता था हम क्या करते हैं, कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए हम कैलकुलेशन करते ही नहीं है, हम पहले कैलकुलेशन करेंगे ही नहीं, डायरेक्ट हम क्या करेंगे उसके रेशियो में कन्वर्ट कर देंगे। तो देखो R X ratio R Y is equals to rho thirty upon pi multiply by four, two multiply four two will be four upon rho ten upon pi, one multiply one तो पाई हो जाएगा। चलो ये हो गया टेन मल्टीप्लाई अपॉन पाई, ठीक है। Now रो से rho cancel, rho to rho cancel हो सकता है, और क्या कैंसिल हो सकता है, तो पाई टू पाई कैंसिल हो सकता है। अब देखो R of x upon R of y is equals to, यहाँ क्या रिमेनिंग है थर्टी, अपॉन में क्या रिमेनिंग है फोर, मल्टीप्लाई में देखो इसको जब रिवर्स करोगे तो क्या हो जाएगा, इसको रिवर्स करते ही क्या हो जाएगा वन अपॉन टेन हो जाएगा। पता होगा मैथ्स का थोड़ा तो हमें पढ़ा ही होगा, अपोजिट के अगर अपॉन के अंदर अपॉन आ गया, फ्रैक्शन के अंदर ही हमने एक और फ्रैक्शन ले लिया, तो हम इसको क्या करेंगे रिवर्स कर देंगे ऊपर, <clears throat> इसको हम क्या करेंगे रिवर्स कर देंगे ऊपर। डिवीजन करा है ना फ्रैक्शन का, तो जो नेक्स्ट वाली डिजिट होती है क्या करते हो उसका, उसको रेसिप्रोकल ले लेते हो, उसका रिवर्स कर देते हो। तो यहाँ पे देखो क्या हो गया, इसका रिवर्स हो गया। Now zero to zero cancel, क्या रिमेनिंग है थ्री बाय फोर रिमेनिंग है। So your answer will be three ratio four, ठीक है। I hope कि ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। जस्ट आपको याद क्या रखना है the formula, जब हमें रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है तो फॉर्मूला क्या लगेगा, rho rho multiply L upon A, ठीक है, L is the length, A is the area, rho is the constant. चलो I hope कि ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। So R of x upon R of y is equals to three upon four. So the ratio of R of x ratio R of y is equals to three ratio four, ठीक है, it will be your answer. ठीक है, चलिए come to the next question. Next question is the, भाई नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए पीछे जाओ पहले, ये रहा हमारा क्वेश्चन क्या है। Next question is a current of five hundred milli ampere. एक करंट है फाइव हंड्रेड मिली एम्पियर की करंट है, मतलब कि I is equals to five hundred milli ampere है, और अगर मुझे उसके एम्पियर में कन्वर्ट करना होगा तो zero point five ampere. Obviously conversion तो पड़ा ही है, जैसे यूनिट्स अगर हमारी प्रॉपर नहीं होगी, अप्रोप्रिएट यूनिट नहीं होगी, तो आंसर भी गलत आने वाला है। So A current of five hundred milliampere flows in a series circuit containing an electric lamp and a conductor of ten ohm. मतलब कि कंडक्टर और इलेक्ट्रिक लैंप का रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, ten ohm. When connected to six volt battery, तो इसका वोल्टेज क्या हो गया, सिक्स वोल्ट हो गया, ठीक है, it is six volt. Find the resistance of the electric lamp. Electric lamp का क्या फाइंड आउट करना है, रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है। ये किसका है, ये है electric lamp and a conductor is, तो ये किसका है, कंडक्टर का है, ठीक है। चलो अब आ जाओ आंसर पे। आंसर कैसे फाइंड आउट करना है, देखो गिवन क्या क्या था हमें, तो I given था, that is electric current, it will be five hundred milli ampere, और इस फाइव हंड्रेड मिली एम्पियर को हम क्या लिखेंगे, I is equal to zero point five ampere. चलो उसके बाद क्या देखना, resistor of resistance of lamp, lamp का रेजिस्टेंस हमें फाइंड आउट करना था, तो मतलब हम लिख सकते हैं आर वन या फिर are of L, तो मैं लिख रही हूँ आर वन। उसके बाद देखो रेजिस्टेंस किसका, कंडक्टर का, that was given. Question में देखो क्या लिखा है, क्वेश्चन में हमें एक रेजिस्टेंस गिवन है कि देखो circuit containing an electric lamp and electric conductor of ten ohm. Conductor का रेजिस्टेंस कितना है, टेन ओम है। पूछा किसका रेजिस्टेंस है हमें, इलेक्ट्रिक लैंप का रेजिस्टेंस पूछा है, बट इलेक्ट्रिक लैंप के रेजिस्टेंस को हमने क्या लिया है, आर वन, जो कि किसका रेजिस्टेंस है, इलेक्ट्रिक लैंप का रेजिस्टेंस है, that was question mark, क्योंकि हमें इसका आंसर नहीं पता। Are to क्या हो जाएगा, are to means conductor का रेजिस्टेंस, that is ten ohm. चलो अब हमें क्या दिया हुआ था, वोल्टेज गिवन था, that means potential difference given है, it will be six volt, ये तो गिवन ही है, will be क्या होगा। अब हमें फाइंड आउट क्या करना है, resistance of the electric lamp. कैसे फाइंड आउट करोगे, तो भाई देखो दोनों किस में जुड़े हुए थे, दोनों देखो किस में जुड़े हुए थे, सीरीज में जुड़े हुए। दोनों देखो कहाँ कैसे जुड़े हुए, flows in a series circuit, series circuit के अंदर जुड़े हुए हैं, तो सीरीज के अंदर हमें पता है कि आर जो होता है वो क्या होता है, are is equals to क्या हो जाएगा, R one plus R two हो जाएगा, ठीक है। सीरीज के अंदर अगर दोनों जुड़े तो क्या हो गया, R one plus R two हो गया। अब ये जो R one plus R two हुआ है, तो हमारे पास आर का एक और फॉर्मूला होता है, भाई देखो we given है, I given है, तो आर का फॉर्मूला क्या होगा, are is equals to क्या होता है हमारे पास में, तो भाई are is equals to होता है V upon I। कौन सा फॉर्मूला है ये? ये है Ohm's law. V is equals to I R is the Ohm's law, और I R है तो I को नीचे भेज दो, R is equals to V upon I। तो ये जो R है इसका आंसर क्या हो जाएगा, V upon I हो जाएगा। तो देखो ये जो हमारा R है it will be V upon I, तो इसका आंसर क्या हो गया, इसका आंसर हो गया V is the, V क्या हो गया देखो सिक्स वोल्ट है, V six volt upon zero point five, तो ये हो गया आंसर हमारा जीरो पॉइंट फाइव। तो it will be, change कर दो, पॉइंट हटाओगे तो ऊपर क्या आ जाएगा, टेन आ जाएगा, या फिर हम डायरेक्ट कर देते हैं भाई इसका आंसर क्या होता है, ये हो जाएगा वन बाई टू, रिवर्स कर दो, ten six multiply by two is equals to twelve, तो हमारा आंसर क्या आ गया, ट्वेल्व ओम आ गया। कौन सा, आर, आर क्या है, ट्वेल्व ओम है। अब देखो ये जो फॉर्मूला है हमारे पास equation number one, equation number one से देखो क्या होगा, R is equals to क्या है, R one plus R two है। हमारे पास वैल्यू किसकी है, are to की वैल्यू हमारे पास है that is ten ohm, R की वैल्यू जो हमने फाइंड आउट की है ट्वेल्व ओम, पुट कर दो, यहाँ हो जाएगा ट्वेल्व is equals to, यहाँ आर वन तो हमें फाइंड आउट करना है, plus R two will be ten ohm, R two will be ten ohm, तो आर वन की वैल्यू क्या हो गई, टेन को ट्रांसपोज कर दो, twelve minus ten is equals to R one, so R one is equals to कितना हो जाएगा, टू ओम हो जाएगा। ठीक है, I hope कि ये क्लियर होगा। हमें क्या पूछा गया था, रेजिस्टेंस पूछा गया था इलेक्ट्रिक लैंप का, तो what we what we call the resistance of electric lamp, that is R one. ठीक है, are to किसका होगा, कंडक्टर का रेजिस्टेंस होगा। Now I हमें गिवन था, वी हमें गिवन था, हमें पता है कि जो टोटल रेजिस्टेंस होने वाला है, जब हम सीरीज की बात करेंगे, सीरीज के अंदर अगर हमारे अप्लायंसेस जुड़े हुए हैं और अब हम बात कर रहे हैं टोटल रेजिस्टेंस की, so R is equal to R one plus R two. ठीक है, और जो हमें वैल्यूज गिवन है उसके according R is equal to क्या हो जाएगा, we upon I, because जो हमें वैल्यू गिवन होती है उसी के अकॉर्डिंग हम क्या अप्लाई करते हैं, फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। भाई मैथ्स में इतना तो हमने सीख ही लिया था। So R is equal to V upon I. ठीक है, now V is the six, I is the zero point five, value put कर दो, सॉल्व करेंगे तो क्या आंसर आएगा, ट्वेल्व ओम आएगा। I hope कि सॉल्व करना इसको आता होगा, नहीं भी है तो मैं एक बार बता देती हूँ। Six upon zero point five को कैसे सॉल्व करेंगे, पॉइंट को रिलीज कर दो, टेन हो जाएगा, फाइव को कैंसिल करो, फाइव टू जा टेन और सिक्स टू जा ट्वेल्व, बस हो गया। चलो, so twelve ohm is the answer of total resistance. अभी टोटल रेजिस्टेंस नहीं चाहिए था हमें, हमें क्या चाहिए था, आर वन इलेक्ट्रिक लैंप का रेजिस्टेंस चाहिए। तो जब टोटल रेजिस्टेंस पता है, are to का रेजिस्टेंस पता है, तो माइनस ही तो करना है, और क्या करना है, जस्ट वैल्यूज को रिप्लेस करो, माइनस कर दो, you will be getting your answer, that is two ohm. ठीक है, चलिए, so the next question is there three two ohm resistors A, B and C are connected in such a way that the total resistance of the combination is three ohm.
अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमें भाई, पूरा क्वेश्चन पढ़ने से पहले एज I told you, हमेशा मैं आपको यही बोलती हूँ, एक एक लाइन पढ़ो, उसको समझो और फिर उसका आंसर देना है। सो, क्या बोल रहा है ये, थ्री टू ओम रेजिस्टर्स है हमारे पास, ठीक है, ये हमें पता चल गया कि ठीक है हमारे पास कितने रेजिस्टर्स है, थ्री है, तो ये हो गया हमारा फर्स्ट, ये हो गया सेकंड और ये हो गया थर्ड, ठीक है, ये हो गया ए, ये बी और ये सी। तीनों ही कितने कितने ओम के हैं, तो ये टू ओम का है, ये भी टू ओम का है और ये भी टू ओम का है, ठीक है, no problem. Now are connected in such a way, इन सबको कनेक्ट किया गया है और किस तरह से किया गया है, that the total resistance of the combination is three ohm. जो तो टोटल रेजिस्टेंस जो आएगा वो कितना आएगा, वो थ्री ओम आ जाएगा। मतलब अगर हम तीनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास टोटल आंसर क्या आना चाहिए भाई, देखो मैं इन तीनों को ऐड कर रही हूँ, प्लस कर रही हूँ मैं इन तीनों को, तो मेरे पास आना चाहिए थ्री ओम। अब सोचो हमारे पास रेजिस्टेंसेस को ऐड करने के, कनेक्ट करने के सिर्फ दो ही वेज होते हैं। फर्स्ट वे होता है सीरीज वे, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, सारे जो रेजिस्टर्स होते हैं, रेजिस्टेंसेस जो होते हैं, रेजिस्टर्स जो होते हैं, उन सबको हम सीरीज में कनेक्ट करते हैं। और दूसरा हमारे पास एक वे होता है पैरेलल वे, तो एक हो गया पैरेलल वे, एक हो गया सीरीज वे, ठीक है। अब अगर इतना तो कॉमन सेंस की बात है भाई, अगर सीरीज के अंदर ऐड कर दोगे तो तीनों को एक साथ ऐड कर दो ओनली, तो two plus two plus two कितना हो जाएगा, सिक्स, ये तो डबल हो गया। तो सीरीज में तो हम इनको ऐड कर नहीं सकते, तो ये तो हम श्योर है, फॉर श्योर हम सीरीज में ऐड नहीं कर सकते इनको। पैरेलल में ऐड कर सकते हो क्या, तो पैरेलल में जब हम रेजिस्टेंसेस को ऐड करते हैं तो क्या होता है, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. अब इसको अगर मैं टू से करूंगी तो one by two plus one by two कितना हो जाएगा, ये तो वन हो जाएगा, प्लस वन बाई टू किया तो ये हो गया one and half, one and half हो जाएगा आंसर। ये भी गलत है, हमें तो चाहिए था थ्री ओम। तो हम एक काम करते हैं, इन दोनों को ऐड कर देते हैं पहले, तो ये हो गया वन, ठीक है। इसको मैं अगर डायरेक्टली ऐड कर देती हूँ, ठीक है, मैंने डायरेक्ट कर दिया प्लस टू से, तो क्या होगा, वन प्लस टू कितना हो जाएगा, थ्री, यही होता है, वन प्लस टू कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। आंसर में क्या चाहिए, थ्री ओम ही तो चाहिए। इसका मतलब एक जो देखो एक रेजिस्टेंस कैसे जुड़ा हुआ है, ये वाला एक रेजिस्टेंस हो गया। अगर मैं इस पूरे को सेकंड रेजिस्टेंस काउंट करती हूँ, ये मेरा सेकंड रेजिस्टेंस है, ठीक है। अगर मैं इस पूरे रेजिस्टेंस को एक रेजिस्टेंस अगर मैं काउंट करती हूँ, मतलब मेरा आंसर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और ये मेरा सेकंड रेजिस्टेंस है। अब दोनों को मैंने कैसे ऐड कर दिया, सीरीज में ऐड कर दिया। इसका मतलब देखो आपको सोचना आपको पड़ेगा, क्रिएटिविटी आपकी होगी कि हमें आंसर में चाहिए थ्री ओम, हमारे पास तीन रेजिस्टर्स है जो कि तीनों ही टू टू ओम के रेजिस्टर्स है, तो सिंपल है, एक को आप ऐड कर दो, डायरेक्ट ऐड कर दिया हमने एक को, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम करेंगे इसको पैरेलल में ऐड, because अगर मैंने सीक्वेंस में ऐड कर दिया तो मेरा तो सिक्स ओम हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो मैं क्या करूँ, इसको मैं टू पार्ट में डिवाइड कर देती हूँ, ठीक है। टू पार्ट में डिवाइड किया, एक मेरा यहाँ पे ऐड कर दिया मैंने, एक जो है ना रेजिस्टेंस था वो मैंने यहाँ ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद देख लो अब आगे, ठीक है, ये हो जाएगा। अब क्या हुआ, ये भी टू ओम का था, ठीक है, ये तो एज it is रहेगा, ये वन बाई टू होगा नहीं because ये सीरीज में ऐड है, ठीक है। इसके बाद ये भी टू ओम है तो ये हो जाएगा वन बाई टू, ये भी टू ओम है, ये हो जाएगा one by two. One by two plus one by two will be one.
और ये टू है, वन प्लस टू कितना होगा, थ्री हो गया। हो गया हमारा आंसर। थ्री तो चाहिए था हमें, इसीलिए हमने देखो रेजिस्टेंस को कैसे ऐड किया है। आर वन को हमने ऐसे ही डायरेक्ट ऐड कर लिया सीरीज में, are to और आर थ्री जो थे उन दो को मैंने पैरेलल में लिया है, सो that कि देखो तीनों रेजिस्टर्स ऐड हो गए हैं और ऐड होने के बाद जो आंसर मिलने वाला है वो क्या होगा, थ्री। टोटल जो रेजिस्टेंस होगा वो कितना होगा, थ्री होगा। क्यों होगा हमारा टोटल रेजिस्टेंस थ्री? Because जैसे ही हम पैरेलल में रेजिस्टेंस को ऐड करते हैं तो क्या होता है, उसको one by R one plus one by R two plus one by R three and so on, इस तरह से हमें उसको ऐड करना पड़ता है। तो मैं जब इन दोनों को ऐड करूंगी तो मैं क्या करूंगी, one by two plus one by two is equals to क्या हो जाएगा, वन ओम हो जाएगा। ठीक है, इन दोनों को ऐड करते ही देखो वन ओम बन गया। इसका मतलब अब मैं इसको कैसे कर सकती हूँ, ये एक रेजिस्टेंस है आर वन जो कि था मेरा टू ओम, इनको मिला के मैंने इन दोनों को देखो कंबाइन करके मैंने क्या किया, टोटल रेजिस्टेंस कितना है, वन ओम है, तो मैंने यहाँ एक और ऐड कर दिया कि भाई ये मेरा कितना है, वन ओम है, ये है टू ओम। अब दोनों को ऐड कर लो, दोनों सीरीज में है, सीरीज में है मतलब क्या हो जाएगा, R one plus R two, R one plus R two है मतलब two plus one that is equals to three ohm. ठीक है, I hope कि ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। ठीक है, अब आपको रेजिस्टेंस के बारे में भी समझ में आ गया होगा कि एक्चुअली रेजिस्टेंस होता क्या है। सो I hope कि सारे क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे कि भाई सेट टू में Physics में जितने भी क्वेश्चन आए थे Physics के वो सारे ही हमने क्लियर कर लिए हैं। In our next video we will deal with the set three, set three के Physics के वो क्वेश्चंस जो आपके टर्म टू में आने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम उनको डिस्कस करेंगे। यहाँ आपका सेट टू जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर निकाल के देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक वीडियो ओपन करना है, आपको विद सॉल्यूशन भी सारे के सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। Thank you so much.